आइए अब हम देखते हैं कि DIKSHA APP में सीएम राइज प्रशिक्षण के अतिरिक्त हमने यदि कोई अन्य प्रशिक्षण लिए हैं या वो अन्य स्टेट के प्रशिक्षण हैं और वो प्रोफाइल में अविरत अभी भी दिखाई दे रहे हैं, तो उन्हें हम कैसे अपनी प्रोफाइल से हटा सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे कुल 30 प्रशिक्षण प्रोफाइल में शो हो रहे हैं। इसमें एक प्रशिक्षण है गणित में आकलन, उत्तर प्रदेश का प्रशिक्षण है, प्रोफाइल में शो हो रहा है, इसे मुझे हटाना है। इसी प्रकार एक और प्रशिक्षण यहाँ पर दिया हुआ है जो अविरत है, इसे भी मुझे हटाना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश का एक और प्रशिक्षण है। तो इस प्रकार से अन्य प्रशिक्षण इसमें शो हो रहे हैं, तो इसे हम कैसे हटा सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर कुल 30 कोर्स दिखाई दे रहे हैं। अब हम पहला प्रशिक्षण हटाने का प्रयास करते हैं, गणित में आकलन। तो इसके लिए सबसे पहले हमें प्रशिक्षण के ऊपर क्लिक करना होगा। प्रशिक्षण पर क्लिक करते ही कोर्स शुरू होगा, तो इसे आपको बैक बटन से बैक कर लेना है। यहाँ पर ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो हम बैक हो जाएंगे। अब यहाँ से हमें बैक कर लेना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तीन ऑप्शन हमें दिखाई दे रहे हैं, पहला डाउनलोड, दूसरा हटाएं और तीसरा शेयर। इसके अतिरिक्त यहाँ पर एक और ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, थ्री डॉट मोर ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर यदि आपकी लैंग्वेज हिंदी होगी तो यहाँ पर लिखकर आएगा कि कोर्स से नामांकन रद्द, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर एक पॉपअप विंडो ओपन होती है जिसमें लिखा है प्रशिक्षण से नामांकन रद्द करना चाहते हैं, रद्द करें, पुष्टि करें, तो हमें पुष्टि करें पर क्लिक कर देना है। पुष्टि करें पर क्लिक करते ही आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज आ गया, कोर्स से नामांकन रद्द किया गया। अब हम चलते हैं वापस अपनी प्रोफाइल में। अब देखेंगे आप यहाँ पर, चूंकि हमने पहले भी देखे थे कि कोर्स 30 ही थे और अभी भी 30 ही दिखाई दे रहे हैं, तो अब हमें इस रिफ्रेश बटन को क्लिक करना है जिससे हमारा कोर्स, हमारी प्रोफाइल रिफ्रेश हो जाएगी। तो हम क्लिक करते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कोर्स 29 हो चुके हैं, मतलब एक कोर्स जो हमने हटाए हैं वो यहाँ से हट चुका है। अब इनमें से एक कोर्स को और हटाकर हम देखते हैं। जैसे एक कोर्स है यहाँ पर परियोजना आधारित अधिगम, उत्तर प्रदेश का कोर्स है, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के पश्चात आपको बैक कर लेना है, ठीक है पर क्लिक करना है और फिर से इस बैक बटन पर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर फिर से देखेंगे आप चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, तो हमें थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के पश्चात कोर्स से नामांकन रद्द, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर पुष्टि करें, इस पर क्लिक कर देना है। आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज आ गया, कोर्स से नामांकन रद्द हुआ। तो इस प्रकार हम अपनी प्रोफाइल से जो अतिरिक्त कोर्स हैं उन्हें हटा सकते हैं। अभी आप देखेंगे यहाँ पर लास्ट टाइम हमने देखा था 29 कोर्स थे, अभी भी 29 दिखाई दे रहे हैं। तो हमें इस रिफ्रेश बटन से रिफ्रेश कर लेना है प्रोफाइल को।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कोर्स 28 बचे। तो इस प्रकार हम अपने प्रोफाइल से जो अतिरिक्त कोर्स हैं उन्हें हटा सकते हैं। इसमें एक बात आपको बताना चाहेंगे कि जो अतिरिक्त कोर्स आपने किया है और वो पूर्ण हो चुके हैं तो ऐसे कोर्स आपकी प्रोफाइल से नहीं हटेंगे। तो इस प्रकार हम अपनी प्रोफाइल से जो अतिरिक्त कोर्स हमने उत्सुकतावश कर लिए थे उन्हें बहुत ही आसानी से हटा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट्स कर अपने सुझाव जरूर दें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.